मेरे पैरे देश्वासियों, मन की बात रंग बिरंगे मोतियों से सजी एक सुन्दर माला है, जिसका हर मोती अपने आप में अनूठा और अनमोल है। इस कारकम का हर एपिसोड बहुती जीवन्त होता है, हमें सामुहिक्ता की भावना के साथ साथ समाज के प्रती, कर्तवे भाव और सेवा भाव से भरता है। यहां उन विशवों पर खुल कर चर्चा होती है, जिनके बारे में हमें आम तोर पर कम ही पढ़ने सुनने को मिलता है। हम अकसर देखते हैं कि मन की बात में किसी विशे का जिक्र होने के बाद कैसे अनेकों देश वाष्यों को नई प्रेड़ा मिली। हाली है मैं मुझे देश की प्रसित्य भारतिय सास्त्रिय नुत्यांगना आनंदा शंकर जैन का एक पत्र मिला। अपने पत्र में उन्होंने मन की बात के उस एपिशोर के बारे में लिखा है जिसमें हमने स्टोरी टेलिंग के बारे में चर्चा की थी। उस कारकम में हमने इस फिल्ट से जुड़े लोगों की प्रतिभा को अकणालिश किया था। मन की बात के उस कारकम से प्रेरित होकर आनंदा संकर जैन्त ने कुट्टी कहानी तयार की है। ये बच्चों के लिए अलग लग भाशाओं की कहानीों का एक बहतरिन संग्रव है। ये प्रयास इसलिए भी बहुत अच्छा है क्योंकि इससे हमारे बच्चों का अपनी संस्कृति से लगाव और गहरा होता है। उन्होंने इन कहानियों के कुछ इंट्रेस्टिंग वीडियो अपने यूटूब चैनल पर भी अप्लोड किये हैं। मैंने आनंदा संकर जैन्त के इस प्रयास की विशेश तोर पर इसलिए चर्चा की। क्योंकि ये देखकर मुझे बहुत अच्छा लगा कि कैसे देश वासियों के अच्छे काम दूसरों को भी प्रेरित कर रहे हैं। इससे सिक्कर वे भी अपने हुनर से देश और समाज के लिए कुछ बहतर करने की कोशिस करते हैं। यही तो हम भारत वासियों का वो कलेक्टिव पावर है जो देश की प्रक्रिती में नई शक्ति भर रही है।